कि अब अब तो अब तो अब तो अब तक का सबसे ज्यादा प्रॉप्लम करने वाला एक क्वेस्टन को लेकर आया हूं जो मेरे फ्रेंड्स लोग मुझे पूछते हैं या फिर मेरे इंस्टागम पे लोग पूछते हैं जब फोडसोप यूज़ सामने आता है और यहां पर देख सब्सक्राइब को हमारे पास एरर आता है जाला तर उन सिस्टम में होता है जो low configuration system हो या फिर जिसमें RAM कम हो या फिर जिसमें hard disk कम हो अगर आपके पास high configuration system में उसमें भी problem आता है लेकिन कभी-कभी आता है ठीक है लेकिन जाहते लोग configuration system वाले लोग इसको face करते हैं ठीक है बट इसका solution क्या है so friends मैं आपको इसका solution बताने वाला हूँ बहुत ही simple सा solution है अगर आप उसको follow करते हो तो बहुत हो easy way में आप उसको fix कर सकते हो और कभी आपके पास स्वर नहीं करेगा अगर आप store करता भी है तो इसके लिए बस एक ही आपके पास option बचेगा आपके system का Windows का re-installation ठीक है या फिर आप software को delete करके इंस्टाल कर लोगे तो भी same problem आएगा क्योंकि वह problem आपके system यानि की operating system है या फिर विंडोज हो दोनों में system के problem से हमारा वह error बताता है ठीक है तो दोस्तों इसको fix करने के लिए हमनों अलाग-अला method यूज कर सकते हैं पहला method हमारा ह अपने system को clean कर ले जैसे clean कैसे करो मैं आपको बताता हूं जैसे आप अपने system पे जाओ के अपने this PC को पेंग करो जहां आपके local links होते हैं तो आप यहां पर देखोगे मेरा C drive लगबख फुल है ठीक है आपका इससे ज्यादा full हो सकता है ठीक है तो आप यह कोशिस करो कि कम से कम ए space आप फुल करो drive C का ज्यादा आप local links जो next आपका है local links D, C या पिर जो भी हो किसी में local links लिखा रहता है किसी में आप जो आपका operating system जिसम में install है जाया था कि operating system होते हैं वह सी में install होते हैं तो आप क्या करो विस C drive को आप मैंसे आप खाली रखो clean रखो जो भी आप डाउनलोड करते हो या पर जो भी इंस्टाल करते हो सारे C में ही install and download होता है तो डाउनलोड करने के बाद आप उसको आप आप पात दे सकते हो कि इसको मैं यहां पर डाउनलोड करने वाला हो ठीक है तो पहले यह कर लो अप डशीट राइक को क्लीन कर लो एन एक बाद system को restart कर लो ठीक है उसके बाद क्या करना है आपको Photoshop ओपिंग करना है तो मैं यहां पना Photoshop ओपिंग कर लेता हूं, यहां भी Photoshop ओ यहां पर ओपिन हो जाएंगे उसमें से आपको एक option ढूढ़ना है जो आपकी problem है आपकी problem अभी है scratch disk जो की scratch disk फूल बताता है ठीक है तो यहां आप देखोगे तो इसमें एक option आपको मिलेगा scratch disk का यहां आप देखोगे एक option है scratch disk क्लिक कर देना है तो यहां आप देखोगे आप वहीं local list दीख रहे हैं जो आपके system में माधिस PC में आपके hard drive का partition था वहीं यहां पर भी शो कर रहा है तो simply आपको क्या करना है C पर चेक रहने देना है और सेकेंड वाले पर भी आपको चेक कर देना है अगर आपके पास all walls or drive है तो आप किसी भी एक पर चेक कर सकते हो जिसकी memory ज्यादा हो तो आपके system क्या करता है आपके hard drive को RAM के तौर पर यूज करता है और इसमें अपना data को सेव करता है इस टाइब से आपको simply यहां पर चेक कर लेना है और simply यहां से ओके कर लेना है ठीक है अब आपकी problem यहां पर solve हो चेकी है और आपके अपना file सेव करोगे तो आपका stress is full नहीं बताएगा आज की वीडियो मसीत नहीं छोड़ी से जनकाई थी लेकिन बहुत यूसफुल है और कुछ नहीं वीडियो देखने के लिए मैं चैनल को सब्सक्काइब करने बाद बेल आइकन को आल कर लिजिएगा अगर आप मुझे सोसेल मेडिया फॉलो करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा आप उसको चेक कर लो और मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हो लेटेस जनकारी के लिए और मैं अगला वीडियो तो लाता ही रहूंगा तब तक के लिए बाए बाए